Class 10th Bharati Bhawan biology में chapter 1 है जैव प्रक्रम पोषण के हम लोग लॉन्ग क्वेश्चंस को हल करेंगे। प्रश्नों की संख्या 8 है। तो आइए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न देखिए क्या है, पोषण किसे कहते हैं, जीवों में होने वाले विभिन्न पोषण विधियों का उल्लेख करें। तो सबसे पहले हमें पोषण की परिभाषा करनी है और जितने भी पोषण की विधियां पाई जाती हैं जीवों में उस सब के बारे में हमें बताना है। तो आइए इसका आंसर करते हैं। तो इस प्रकार हम पोषण की परिभाषा करेंगे। पोषण अर्थात न्यूट्रिशन, ठीक है, वह प्रक्रिया जिसमें जीव भोजन ग्रहण करता है और उस भोजन का उपयोग अपनी वृद्धि, ठीक है, अपनी वृद्धि विकास के लिए उपापचयी क्रियाएं जो होती हैं डेली, ठीक है, जैसे भोजन का पाचन हो गया, श्वसन हो गया, तो वो सारी उपापचयी क्रियाएं कहलाती है। और पुनर्निर्माण यानी कोशिकाओं के टूट फूट, मरम्मत आदि क्रियाओं के लिए करता है, पोषण कहलाता है। समझ में आ गया? तो हम पोषण कहाँ से प्राप्त करते हैं? जो हम भोजन ग्रहण करते हैं, ठीक है। तो मनुष्य के शरीर को, यानी हम मनुष्य हैं, अपने शरीर को चलाने के लिए हमें क्या चाहिए? ऊर्जा चाहिए। तो हम कहाँ से प्राप्त करते हैं? भोजन से प्राप्त करते हैं, ठीक है। तो वही होता है पोषण। समझ में आ गया? तो ये हो गई पोषण की परिभाषा। अब इसके बाद पोषण कितने प्रकार के होते हैं, यानी जीवों में होने वाले विभिन्न पोषण की विधियों का हमें उल्लेख करना है। तो ऐसे हम लिखेंगे पोषण के प्रकार, टाइप ऑफ न्यूट्रिशन, ठीक है। जीवों में पोषण की दो विधियां होती हैं। कौन सा पहला है? देखिए, पहला है स्वपोषण, दूसरा है परपोषण। स्वपोषण में क्या होता है? वे जीव जो अपना भोजन निर्माण स्वयं करता है, किसी दूसरे पर डिपेंड निर्भर नहीं करता, तो ऐसे पोषण यानी ऐसे पोषण को हम कहते हैं स्वपोषण, और ऐसे जीव कहलाता है स्वपोषी जीव, ठीक है। ये स्वपोषण की परिभाषा हो गई। जो भोजन अपना स्वयं बनाते हैं वो स्वपोषण के अंतर्गत आते हैं, जैसे पेड़ पौधे द्वारा भोजन का निर्माण। तो पेड़ पौधे कैसे बनाते हैं? प्रकाश संश्लेषण द्वारा, सूर्य के प्रकाश द्वारा क्लोरोफिल पाया जाता है पत्तियों में। तो धरातल पे यही एक जीव है जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, जो स्वपोषण में आता है। अब दूसरा जो पोषण का प्रकार है उसे कहते हैं परपोषण। ऐसा पोषण जिसे प्राप्त करने हेतु जीव किसी दूसरे जीव पर निर्भर होते हैं, ठीक है, वो परपोषण कहलाता है। जैसे मनुष्य, अन्य जीव, गाय, बकरी इत्यादि, यानी प्लांट को छोड़कर। तो ये परपोषण भी तीन प्रकार के होते हैं, वो भी हमें यहाँ पे लिखना है, ठीक है। कौन कौन से होते हैं हम आगे देखेंगे, लेकिन स्वपोषण का कोई प्रकार नहीं होता, परपोषण के तीन प्रकार होते हैं। तो यहाँ तक आपको पहले पूरा लिखना है। अब इसके बाद हम लिखेंगे परपोषण के। तो हम लोग यहाँ से लिखना प्रारंभ करेंगे। परपोषण के मुख्यतः तीन प्रकार होते हैं। पहला होता है मृतजीवी पोषण, ठीक है। इस प्रकार के पोषण में जीव मृत जंतुओं और पौधे के शरीर से अपना भोजन प्राप्त करते हैं, ठीक है। अपने शरीर की सतह से घुलित कार्बनिक पदार्थों के रूप में अवशोषण करते हैं, तो वैसे कहलाते हैं मृतजीवी पोषण। और कौन से करते हैं? कवक, बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ, ठीक है। ये पहला हो गया, बस यहाँ तक ही आपको लिखना है, ज़्यादा लंबा नहीं ले जाना है। इसके बाद दूसरा हमें लिखना है परजीवी पोषण। इसमें क्या होता है?
इस प्रकार के पोषण में जीव दूसरे जीव के संपर्क में अस्थायी या अस्थायी तौर पर अपना भोजन प्राप्त करते हैं, ठीक है, वो परजीवी पोषण कहलाते हैं। और वेल, ठीक है, और जैसे यहाँ पे गोल कृमि, हुक, टेपवर्म, ये सारे क्या हैं, ये जंतुएं हैं, तो इनमें पाया जाता है परजीवी। इसके बाद तीसरा जो प्रकार है परपोषण का, वो हमें लिखना है तीसरा प्राणी संपोषण। वैसे पोषण जिसमें प्राणी अपना भोजन ठोस पदार्थ या तरल के रूप में प्राप्त करता है, जो मानव करता है, ठोस भी करता है और तरल भी करता है लिक्विड के तौर पे, वो प्राणी संपोषण आते हैं, ठीक है। इसमें कौन से आ जाएगा, इसमें मानव आ जाएंगे, मेढक आ जाएगा, अमीबा आ जाएगा, ठीक है। ये पूरा यहाँ तक हो गया, तो इसका पहला का आंसर समाप्त हुआ, समझ में आ गया। दूसरा सवाल देखिए क्या है, प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया को संक्षेप में हमें समझाना है। तो प्लांट द्वारा सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में अपना भोजन स्वयं तैयार करने की जो प्रक्रिया होती है वो प्रकाश संश्लेषण कही जाती है। तो ये हमें कैसे होता है, कैसे संपन्न होता है, संक्षेप में बताना है। तो देखिए यहाँ पे प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया को संक्षेप में बताने से पहले आपको ये बताना होगा कि प्रकाश संश्लेषण आखिर होता क्या है, ठीक है। तो हम यहाँ से करेंगे। पहले देखिए, सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में पेड़ पौधों द्वारा भोजन तैयार करने की प्रक्रिया प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। जो पेड़ पौधे की पत्तियों में क्लोरोप्लास्ट में क्लोरोफिल वर्णक पाए जाते हैं, जिसके कारण यह रासायनिक प्रक्रिया संपन्न हो पाती है। संपूर्ण प्रकाश संश्लेषण को हम निम्न समीकरण द्वारा व्यक्त कर सकते हैं। देखिए, कार्बन डाइऑक्साइड होना चाहिए, जल होना चाहिए, सूर्य का प्रकाश, क्लोरोफिल, ग्लूकोज बनता है, ऑक्सीजन बनता है और जल बनता है, ठीक है। तो ये प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया होती है। तो कैसे संपन्न होती है वो विधि हमें बताना है। ये पूरा आपको पहले लिखना है और ये लिखने के बाद आपको यहाँ से फिर लिखना प्रारंभ करना है। प्रकाश संश्लेषण की जटिल क्रिया में हरे पौधे विकिरण ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलते हैं, यानी विकिरण ऊर्जा मतलब सूर्य के प्रकाश में विकिरण ऊर्जा होती है जो रासायनिक ऊर्जा में बदलते हैं। जब सूर्य का प्रकाश हरी पत्तियों पर पड़ता है तब क्लोरोफिल विकिरण ऊर्जा का अवशोषित करता है। जो क्लोरोफिल पाया जाता है विकिरण ऊर्जा को सोख लेता है तथा इस ऊर्जा को हरी पत्तियों में उपस्थित जल दो भागों में विभक्त अर्थात हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में विभक्त हो जाता है, ठीक है। जल जो होता है इसमें ऑक्सीजन स्टोमाटा द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है, जो पत्तियों में छोटे छोटे छिद्र होते हैं वायुमंडल में मिल जाता है। हाइड्रोजन कार्बन डाइऑक्साइड में मिलकर ग्लूकोज बनाता है, ठीक है। तो हमने ये रासायनिक प्रक्रिया है जो देखी यहाँ पे, ठीक है, यानी यहाँ पे ये ग्लूकोज बन बन गया। अब इसके बाद देखिए, प्रकाश संश्लेषण की पूर्ण क्रियाविधि में प्रकाश की आवश्यकता नहीं पड़ती, लेकिन ये पूरी अभिक्रिया जो होती है इसमें सभी जगह प्रकाश की आवश्यकता नहीं पड़ती, यानी ये यहाँ पर पड़ती है और उसके बाद ये बनने के बाद इस तरफ यानी आर एच एस में, ठीक है, यानी प्रोडक्ट में प्रकाश की आवश्यकता नहीं पड़ती है। लेकिन प्रकाश लेकिन प्रकाश जल को विभक्त करने के लिए यानी जल को प्रकाशीय अपघट्य करने के लिए आवश्यक है, यानी प्रथम चरण में ही पड़ती है। प्रकाश के इस प्रथम चरण में प्रकाश क्रिया कहते हैं। इसके बाद की प्रतिक्रिया प्रकाश अपक्रिया के बाद उत्पाद यानी प्रोडक्ट बनता है, जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड बनता है, ग्लूकोज बनता है, तो वहाँ पे प्रकाश की आवश्यकता नहीं पड़ती है, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया होगा।
तो हम यहाँ पे देखते हैं, तो इसके लिए इसको तोड़ने के लिए प्रकाश की आवश्यकता पड़ी। जब ये टूट गया तो इसके बाद प्रकाश की आवश्यकता नहीं पड़ती है। समझ में आ गया। तो अंधकार में समान रूप से रहता है। प्रकाश संश्लेषण के इस द्वितीय चरण को अप्रकाशिकीय अभिक्रिया कहा जाता है। चरण अप्रकाशिकीय अभिक्रिया इसलिए नहीं कहलाता क्योंकि ये अंधेरे में रहता है, ठीक है, इसके कारण नहीं कहा जाता है, या प्रकाश की अनुपस्थिति की आवश्यकता है, ठीक है, या इसे प्रकाश की अनुपस्थिति के, अपितु प्रकाश होने या न होने से इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। यानी जो दूसरी पर जो आर एच एस की बात की गई है, ठीक है, जो प्रोडक्ट की बात की, उसमें प्रकाश हो या ना हो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है, वो अंधेरे की बात यहाँ पे नहीं है। तो ये समझ में आ गया, तो यहाँ तक हो गया इसका आंसर, प्रकाश संश्लेषण की पूरी प्रक्रिया। तीसरा सवाल देखिए, एक प्रयोग द्वारा दिखाना है कि प्रकाश संश्लेषण के लिए क्लोरोफिल आवश्यक है, तो कैसे हम दिखाएंगे? तो ये कार्यकलाप एक हमें लिखना है। देखिए हम यहाँ से करेंगे, एक क्रोटोन या कोलियस की एक चित्तीदार पत्ती को तोड़ना है और इसकी हरी और सफ़ेद चित्तियों को रेखांकित करना है यहाँ पे, ठीक है, इसको हमें रेखांकित करना है। इसके बाद देखिए क्या करना है हमें, पत्ती को बीकर में रखे पानी में डालकर कुछ देर तक हमें उबाल लेना है। उबलने, उबालने के पश्चात, उबालने के बाद उसे गर्म एल्कोहल या स्पिरिट डाल दें, ठीक है, उस पत्ती पर। अब इस एल्कोहल वाले बीकर में वाटर बाथ में रखकर उबाल दें, यानी इसमें स्पिरिट डालने के बाद हमें गर्म एल्कोहल के वाटर बाथ में हमें उबालना है इसको। इसके बाद देखिए थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि स्पिरिट हरे रंग का होता जा रहा है, क्योंकि पत्ती में मौजूद हरा वर्ण क्लोरोफिल पत्ती से निकलकर धीरे धीरे एल्कोहल में घुल जाता है। जब पत्ती रंगहीन अर्थात हल्के पीले रंग के या सफ़ेद हो जाए तो बीकर में ठंडा होने छोड़ दें। ठंडा होने के पश्चात पत्ती को पानी से अच्छी तरह से धो डालें। इसके बाद उस पत्ती को पोरेडिस में रखकर उस पर आयोडीन कुछ बूंदें डालें। आप पाएंगे कि पत्ती के हरी चित्तीदार पत्तियाँ जो गाढ़ा नीला रंग हो जाता है, परंतु पत्ती के सफ़ेद चित्ती वाली भाग भाग नीला नहीं होता। यहाँ पे देखिए जब हम इसको एल्कोहल से उबाल के हम इसको आयोडीन में डालते हैं तो क्या होता है, पत्ती का हरा भाग गाढ़े नीले रंग में बदल जाता है। तो ये किसके कारण होता है, ये क्लोरोफिल के उपस्थिति का के कारण ही होता है। यानी पत्तियों पे जो हरा भाग था उस पर क्लोरोफिल पाया जाता है, ठीक है, तो उस पर आयोडीन हम डालते हैं वो नीला रंग में बदल गया, ठीक है। ये क्या दिख-, दिखाता है, ये दिखाता है कि प्लांट में क्लोरोफिल ये आवश्यक है प्रकाश संश्लेषण में। देखिए अगला सवाल, प्रकाश संश्लेषण के लिए कार्बन डाइऑक्साइड आवश्यक है, इसे साबित करने के लिए एक प्रयोग का वर्णन करें। ये दोनों सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे जो एक्सपेरिमेंट दिया गया है प्रकाश संश्लेषण के लिए सी ओ टू आवश्यक है, ये पूरा आपको लिख लेना है, ठीक है। यहाँ पे एक गमले में क्या किया, तो यहाँ पे देखिए गमले के प्लांट की पत्ती को आधा भाग बाहर और आधा अंदर अंदर रख दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, भाग में कास्टिक पोटाश को रख रखा गया है, ठीक है। तो ये पूरा एक्सपेरिमेंट आपको लिखना है, ठीक है। इसके बाद देखिए आगे बढ़ते हुए पांचवा सवाल, अमीबा का भोजन क्या है? अमीबा क्या भोजन करता है? अमीबा में पोषण का वर्णन हमें करना है। पोषण कैसे होता है अमीबा में? सबसे पहले आपको लिखना है अमीबा एक सरल प्राणी संपोषी जीव है, ठीक है। ये भोजन को ठोस और तरल के रूप में ग्रहण करता है, प्राणी संपोषी है। ये मृद जलीय एक कोशिकीय तथा अनिश्चित आकार का प्राणी है। इसका एक कोशिकीय है, मृद जलीय खारे जल में पाया जाता है, ठीक है, और इसका आकार निश्चित नहीं होता, अनिश्चित होता है। अमीबा का भोजन शैवाल, देखिए यहाँ पे अमीबा का भोजन क्या है? छोटे छोटे शैवाल के टुकड़े, बैक्टीरिया, डायटम, अन्य छोटे एक कोशिकीय जीव, अन्य छोटे एक कोशिकीय जीवों तथा मृत कार्बनिक पदार्थ के छोटे छोटे टुकड़े इत्यादि है अमीबा का भोजन, ठीक है। अब इसके बाद देखिए हमें क्या लिखना है इसमें, भोजन का वर्णन, यानी हमें पोषण का वर्णन करना है। भोजन तो हो गया, अमीबा में पोषण कैसे होता है, तो आपको लिखना है अमीबा में पोषण लिख के डैश देना है, ठीक है, से लिखना है, ठीक है। अमीबा में पोषण अंतर्ग्रहण, पाचन और बहिष्करण प्रक्रियाओं द्वारा पूर्ण होता है। अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण के लिए कोई मुख जैसा कोई निश्चित स्थान नहीं होता, बल्कि यह शरीर के सतह से किसी भी स्थान से ये ग्रहण कर सकता है भोजन को। भोजन जब अमीबा से बिल्कुल समीप होता है तब अमीबा भोजन के चारों ओर कूटपातों का निर्माण करता है। कूटपात तेजी से बढ़ते हैं और भोजन को पूरी तरीके से घेर लेते हैं। धीरे धीरे कूटपात के सिर फिर पास आपस में जुड़ जाते हैं और इस तरीके से भोजन रसधानी का निर्माण हो जाता है, जिससे भोजन के साथ जल भी होता है। तो यहाँ पे देखिए अमीबा है, तो भोजन यहाँ पे देखिए ये रहा भोजन। तो जैसे भोजन नज़दीक आया तो कूटपातों द्वारा ये ग्रहण करता है और ये भोजन इसके भोजन रसधानी में चला जाता है, ठीक है। भोजन का पाचन भोजन रसधानी में ही एंजाइमों के द्वारा संपन्न होता है। ये रहा भोजन रसधानी और ये रहा भोजन, ये कहते हैं कूटपात, इसे दोनों कूटपात कहा जाता है। पचा हुआ भोजन भोजन रसधानी से निकल कोशिका द्रव्य में पहुँच जाता है और धीरे से फिर समूचे शरीर से विसर्जित हो जाता है। अमीबा में अपचे भोजन को शरीर से बाहर निकालने के लिए कोई निश्चित स्थान नहीं होता। शरीर की सतह से किसी भाग से एक अस्थायी अस्थायी छिद्र का निर्माण होता है उसी समय, ठीक है, यानी जिससे अपचा भोजन बाहर निकल जाता है, ठीक है। तो कैसे बाहर निकला, देखिए यहाँ से, ठीक है, ये बाहर निकल गया, ठीक है। तो ये समझ में आ गया, तो बस यहाँ तक हो गया। आप चाहें तो ये पिक्चर भी बना सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाता है यही। इसके बाद देखिए छः नंबर सवाल, मनुष्य के आहार नाल के रचना का वर्णन करें, ठीक है। तो इस प्रश्न का क्या मतलब है, मनुष्य के आहार नाल जिन अंगों के साथ बना है उसकी रचना हुई है, ठीक है, कौन कौन सा अंग उसमें शामिल है वो हमें बताना है। तो यहाँ पे देखिए मनुष्य के आहार नाल कहाँ से शुरू होता है, तो ये मुख गुहा से शुरू होता है, फिर ग्रास नली, ठीक है, इसके बाद आमाशय, छोटी आंत, बड़ी आंत और लास्ट में रेक्टम में यहाँ पे समाप्त हो जाता है। ये पूरी रचना हमें बतानी है। आइए इसका आंसर करते हैं।
तो इसका आंसर हम ऐसे करेंगे, देखिए आहार नाल एक कुंडलित रचना है जो मुख गुहा से प्रारंभ होकर मलद्वार तक फैला है, जिसकी लंबाई करीब आठ से दस मीटर तक होती है। पूरे आहार नाल के विभिन्न भाग की रचना निम्नलिखित है। अब इसके कौन कौन से भाग हैं हम यहाँ पे प्रारंभ करेंगे। देखिए पहला होता है मुख गुहा। ये आहार नाल का प्रथम भाग है जो ऊपरी तथा निचले जबड़ों से घिरा होता है, जिसमें दो मांसल ओठ यानी लिप्स होते हैं। मुख गुहा के में जीभ तथा दांत होते हैं। जीभ के ऊपर इस तरह के क्या होती है, ऊपरी सतह पर कई छोटे छोटे अंकुर स्वाद कलियां होती है जो विभिन्न स्वादों का ज्ञान देती हैं। मुख गुहा में बत्तीस दांत होते हैं तथा तीन जोड़े लार ग्रंथियां पाई जाती है। तो ये पहला भाग हो गया मुख गुहा आहार नाल का। इसके बाद दूसरा जो स्टेप होता है शुरू होता है ग्रसनी, ठीक है। मुख गुहा का पिछला भाग ग्रसनली कहलाता है। इसमें दो छिद्र होते हैं, पहला निगल द्वार, दूसरा कंठ द्वार। मनुष्य जब भोजन ग्रहण करता है तो कंठ द्वार को ढकने वाली एक पट्टी होती है जिससे भोजन श्वास नली में न जाने से रोकता है। ये ग्रसनी हो गया। इसके बाद जो अगला स्टेप होता है ग्रसनी के बाद वो होता है ग्रास नली। मुख गुहा से लार से सना हुआ भोजन निगल द्वार द्वारा ग्रास नली में पहुंचता है। भोजन के पहुंचते ही ग्रास नली की दीवार में तरंग की तरह संकुचन या सिकुड़न या फैलाव शुरू होता है, ठीक है, सिकुड़न या फैलाव शुरू होता है। ग्रास नली से भोजन आमाशय में पहुंच जाता है। अब इसके बाद आमाशय देखिए, इसके बारे में लिखना है। यह एक चौड़ी थैली जैसी रचना है। आमाशय का अग्रभाग कार्डियक तथा पिछला भाग फ्लोरिक भाग कहलाता है, ठीक है। तो इस तरीके से देख सकते हैं मुख गुहा, ग्रास नली, इसके बाद यहाँ पे हो गया ये आमाशय, ये पूरा, ठीक है, यहाँ। इसके बाद तथा इनके मध्य का भाग क्या कहलाता है, फुंडलिक भाग कहलाता है। आमाशय में आमाशय ग्रंथि या जठर ग्रंथि का निर्माण होता है, जिसमें से एच सी एल यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पाए जाते हैं, जिसके द्वारा सक्रिय पेप्सिन एंजाइम बनता है जो प्रोटीन को पेप्टोन में बदलने का ये मदद करते हैं, ठीक है, एच सी एल अम्ल। इसके बाद देखिए आमाशय के बाद अगला स्टेप होता है छोटी आंत का, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे है छोटी आंत, तो ये यहाँ पे पाचन क्रिया पूर्ण होती है, ठीक है, और ये सबसे महत्वपूर्ण भाग है। छोटी आंत के बारे में लिखेंगे। छोटी आंत आहार नाल का सबसे लंबा भाग है। आहार नाल की पाचन क्रिया कहाँ संपन्न होती है? छोटी आंत में ही पूर्ण होती है। इसकी लंबाई छः मीटर, चौड़ाई दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर। आंत के तीन भाग होते हैं, ग्रहणी, जनुनम और इलियम, ठीक है। पचे हुए भोजन का अवशोषण कहाँ होता है? इलियम के भाग में ही पूर्ण होता है। इसके बाद देखिए इसके बाद अगला जो भाग है बड़ी आंत का। छोटी आंत के अगले भाग बड़ी आंत में खुलती है। बड़ी आंत के दो भागों में बटा होता है, कोलन और रेक्टम यानी मलाशय कहा जाता है। छोटी आंत तथा बड़ी आंत के जोड़ों पर एक छोटी सी नली पाई जाती है जिसे सीकम कहा जाता है। कोलोन तीन भाग विभक्त होता है, ठीक है, ऊपरगामी कोलोन, अनुप्रस्थ कोलोन और अधोगामी कोलोन। अधोगामी कोलोन रेक्टम में खुलता है, अंत में मलद्वार के शरीर के द्वारा बाहर खुलता है। अपचा भोजन अस्थायी तौर पर रेक्टम में संचित रहता है जो मलाशय के द्वारा बाहर निकलता है और इस तरह आहार नाल की प्रक्रिया जो है रचना पूर्ण हो जाती है, ठीक है। तो ये समझ में आ गया, प्रत्येक स्टेप को हम लोग समझ लिए, यही आपका आंसर हो गया।
तो इस तरीके से ये मनुष्य के आहार नाल की रचना समाप्त हो जाती है, ठीक है। इसके बाद देखिए सातवां, मनुष्य के आहार नाल में पाचन की क्रिया का वर्णन कर। अभी हमने देखा रचना, तो हमें यहाँ पे क्या बताना है, आहार नाल में पाचन क्रिया का वर्णन करें, यानी भोजन का कैसे पचता है, ठीक है, वो पूरी प्रक्रिया हमें बताना है। आइए इसका आंसर करते हैं। तो इसका आंसर हम ऐसे लिखेंगे, मनुष्य में पाचन क्रिया मुख गुहा से प्रारंभ होती है और छोटी आंत में पाचन क्रिया पूर्ण होती है। हमने अभी देखा रचना में, पाचन वह क्रिया है जिसमें भोजन के यांत्रिक और रासायनिक रूप से छोटे-छोटे घटकों में विभाजित कर दिया जाता है, जो अपचय क्रिया कहलाती है, ठीक है। पाचन क्रिया अनेक अंग तथा पाचन ग्रंथियों यानी लार ग्रंथि, यकृत, अमाशय द्वारा संपादित होता है। लार में उपस्थित टायलिन एंजाइम को भोजन के स्टार्च को मल्टोज में बदल देते हैं। इसके बाद भोजन ग्रास नली में होते हुए अमाशय में जाता है। अमाशय के भीतर सतह पर जठर ग्रंथियों से जठर रस का स्राव होता है, जिसमें हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो होता है वो पेप्सिन और रेजिन नामक पदार्थ पाए जाते हैं। एस ठीक है, एच सी एल यानी हाइड्रोक्लोरिक जो एसिड है एंजाइम क्रिया के तीव्र और भोजन में आने वाले बैक्टीरिया को नष्ट कर देता है, अर्थात जीवाणुनाशक का कार्य करता है। छोटी आंत आहार नाल का सबसे लंबा भाग है। इसके तीन भाग होते हैं, ग्रहणी, जेजुनम और इलियम। ग्रहणी में भोजन के साथ पित्त, अग्नाशयी रस तथा इंसुलिन आकर मिलते हैं। ये सभी भोजन के पाचन क्रिया में मदद करते हैं। अतः छोटी आंत में भोजन के पाचन के उपरांत भोजन का अवशोषण इलियम की विलाई द्वारा होता है। अपचा भोजन रेक्टम में संचित होता है, जो समय समय पर रास्ते बाहर निकलता है और इस तरह पाचन क्रिया पूर्ण होती है। समझ में आ गया? तो ये आपका पूरा आंसर हो जाता है। इस सेशन का आखिरी सवाल देखिए आठवां, मनुष्य के आहार नाल का एक स्वच्छ नामांकित चित्र बनाना है, वर्णन नहीं करना है, सिर्फ पिक्चर ही बनाना है हमें। तो ये रहा पूरा, आपको ये पिक्चर बना लेना है, ये सारे नाम भी लिखने हैं, ठीक है। तो समाप्त होता है आज का वीडियो, धन्यवाद।